हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। मैं मेघा सिंह अपने YouTube channel Megha's home blog में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो अभी सुबह के सात बज गए हैं और धूप भी अच्छा खासा निकल गया है। मैं फ्रेश व्रेश हो गई हूँ और अभी जा रही हूँ मैं किचन में। चाय भी मैंने सुबह का पी लिया है, तो सोचा कि अब डायरेक्ट ही आप लोगों को लेके चलूँगी किचन में। आज मैंने काफ़ी हेल्दी सा लंच भी बनाया है, साथ में ही आज मैंने सब कुछ बना लिया है। तो पालक वाली दाल है और कुछ है, तो वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा, तभी पता चल पाएगा आप लोगों को। तो लास्ट तक ज़रूर देखिए, अगर अच्छी लगी तो मुझे बताइएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं आ गई हूँ किचन में। तो यहाँ पहले ले लिया है मैंने एक प्याज, मीडियम साइज़ का प्याज ही चाहिए यहाँ पे मुझे। तो मैं पहले इसे पील कर लेती हूँ अच्छे से। मैंने कहा था ना कि धूप अच्छा खासा निकल गया है, तो इसलिए लाइट बहुत अच्छा आ रहा था मेरे किचन में। तो यहाँ पे मैंने प्याज को अच्छे से पहले पील कर लिया, उसके बाद मैंने इसे वॉश करके फिर काट रही हूँ, क्योंकि आ, मैं वो वॉश करने का नहीं दिखाई, बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाता, तो इसीलिए इसे रफली ही चॉप करिएगा लंबे लंबे टुकड़ों में, या फिर जैसे आपको पसंद होंगे उस तरह से आपको यहाँ पे प्याज को कट कर लेने हैं। तो मैंने प्याज फाइनली चॉप हो गया है मेरा। और यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ का ही टमाटर लिया है। जिस तरह से मैं प्याज को काट रही हूँ उसी तरह लंबे लंबे टुकड़ों में मैं टमाटर को भी कट कर लूँगी। तो मैंने सोचा कि आज चॉपिंग भी करती चलूँगी और आप लोगों से बातें भी करती चलूँगी, तो इसीलिए मैंने चॉपिंग का भी यहाँ पे दिखाया है। जनरली मैं नहीं दिखाती हूँ चॉपिंग का। तो उसके तो यहाँ पे मैंने दो हरी मिर्च ले लिए हैं, उसे बीच से मैंने कट कर लिया। उसके बाद इसे छोटे छोटे टुकड़ों में मैं कट कर लूँगी, क्योंकि चॉपिंग अगर सारा चीज़ करके रखते हैं आप तो खाना बनाना बहुत आसान हो जाता है, क्योंकि चॉपिंग ही मेन रहता है। उसके बाद आप बना सकते हैं अच्छे से, चॉपिंग रहेगा तो फिर बनाने में कोई तकलीफ़ नहीं होगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, मैं धनिया पत्ता भी कट कर ले रही हूँ। उसके बाद मैं कुकिंग का प्रोसेस स्टार्ट करूँगी। तो यहाँ पे देखिए सारी चीज़ें मेरी साथ साथ चल रही थी और मेरी बेटी थोड़ा सा परेशान करती है, छोटी है अभी बहुत, तो वो करेगी ही थोड़ा बहुत, उसका आपको आवाज़ जा सकता है, तो उसके लिए आप लोग माइंड मत करिएगा, इग्नोर थोड़ा सा करिएगा। तो यहाँ फ़िलहाल तो मैं ले ली हूँ थोड़ा सा मूंग की दाल, क्योंकि आज मैं जो बना रही हूँ recipe वो मूंग की दाल की recipe है और इसके साथ मैं पालक डालूँगी। तो वो सोची कि मैं बना ही रही हूँ तो आप लोगों के साथ शेयर भी करती चली जाऊँ। तो पहले मैंने मूंग दाल ले लिया है, उसे मैंने अच्छे से वॉश कर लूँगी।
उसके बाद रात में ही ये देखिए पालक को मैंने अच्छे से चुन के इसे वॉश करके कट करके मैंने रख दिया था। तो ये काफ़ी अच्छा सुबह बनाना काफ़ी इजी हो जाता है। तो इसलिए मैं जब भी पालक या साग को कोई चीज़ बनाती हूँ तो रात में ही प्रिपरेशन करके रख देती हूँ। तो इसके लिए मैंने कुकर में ले लिया है। कुकर को पहले मैंने गर्म कर लिया है, उसमें थोड़ा सा मैंने रिफाइंड ऑयल डाला है। आप जो ऑयल यूज़ करती हैं वो कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि रिफाइंड ऑयल ही आपको यूज़ करना है, आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग ऑयल डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मेरा पहले हरी मिर्ची को डाल दिया था, वो हल्का चटक गया तो इसमें मैंने प्याज डाल दिया। अब ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा ट्रांसलूसेंट हो जाए तब इसमें मैं डाल दूँगी टोमेटो। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं ये मोस्टली प्याज मेरा हो ही गया है। अब इसमें जाएगा टमाटर, और टमाटर को मैं डाल के इसे अच्छे से मिलाना है आपको, क्योंकि अगर इसे छोड़ देते हैं तो तो प्याज भी जल जाएगा क्योंकि काफ़ी कम है। और हाँ, आप अपने अनुसार जितना पालक होगा उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे दाल लीजिएगा। दाल आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। यहाँ मैंने थोड़ा दाल ज़्यादा लिया है। सबसे पहले इसमें डाला मैंने धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। सारे बेसिक मसाले सारी सब्जियों में जाता है, लेकिन क्वांटिटी उसका सिर्फ अलग अलग रहता है। क्वांटिटी आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मसाला डाल देने के बाद आप इसे अच्छे से मिला लीजिए। मिलाने के बाद इसमें आपको पालक डालना है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, थोड़ा सा भी स्किप हो जाएगा तो फिर आपको समझ में नहीं आएगा। तो इसी तरह से आप लास्ट तक ज़रूर वॉच करिए। चलिए फिर इसे बनाते हैं। मेरा पालक उधर हो रहा है तब तक मैंने सोचा कि दूसरी तैयारी कर लेती हूँ, क्यों टाइम वेस्ट जाने दूँ। तो यहाँ मेरे पास तीन कच्चा kela पड़ा हुआ था, तो इसे मैं सोची आज इसका कुछ अच्छा सा recipe आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ, जो इसके साथ पालक वाली दाल के साथ बहुत अच्छा जाता है, दाल चावल के साथ बहुत अच्छा जाता है, रोटी पराठे चपाती के साथ बहुत अच्छा जाता है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। पहले आप लोग पूरी वीडियो वॉच ज़रूर करिएगा। तो देखिए यहाँ मुझे एक चीज़, मुझे कच्चे केले में क्या दिक्कत होती है कि मुझे छीलना बहुत ये आ, मुश्किल लगता है। आप लोग कैसे छीलते हैं, इसका कोई इजी तरीका होगा तो प्लीज़ मुझे ज़रूर शेयर करिएगा, क्योंकि मुझे छीलने में से काफ़ी परेशानी होती है। आप देख सकते हैं कहीं से कम या ज़्यादा मेरे से वो छिला गया है, तो इसीलिए मैं सारा तो दिखा रही हूँ साथ में ही कि इसीलिए ज़्यादा मैं कच्चे केले का यूज़ नहीं करती हूँ। अगर मन तो होता है कभी कोफ्ते बनाने का, कभी सब्ज़ी बनाने की, कभी कुछ कुछ इसकी, लेकिन छीलने के डर से मैं इसे कभी भी नहीं लाती हूँ। लेकिन आज था तो सोचा कि आप लोगों के साथ शेयर भी कर देती हूँ और आप लोगों से पूछ भी लेती हूँ कि आप लोग इसे कैसे छीलते हैं। तो प्लीज़ मुझे बताएंगे बताइएगा ज़रूर कमेंट करके।
kela को मैंने छील लिया है और इधर आ गई हूँ मैं फिर से पालक पे। ये देखिए अच्छे से ये गल गया है और इसका कलर देखिए, इसे हाई फ्लेम पे पकाइएगा और ढकिएगा बिल्कुल भी नहीं। अगर ढकिएगा तो पालक का कलर चेंज हो जाएगा, ग्रीन से वो डल पड़ जाएंगे। और उसके बाद जब इतना हो जाए आपका पालक तो आप इसमें मूंग दाल गिरा दीजिए जो मैंने वॉश करके रखे हुए थे। और हाँ, एक चीज़ का आप यहाँ पे ध्यान रखिएगा, मैंने यहाँ पालक को इसलिए इतना वो फ्राई किया था क्योंकि पालक में थोड़ी सी स्मेल रहती है, तो अगर ये दो मिनट आप इसे भून लेंगे मसालों के साथ तो इसकी स्मेल बिल्कुल भी नहीं रहेगी और बच्चे भी एकदम मस्त होके खाएंगे। उसके बाद मैंने इसमें धनिया चॉप किया था जो उसे भी मैंने डाल दिया है। अब पानी आप पे डिपेंड करता है कि आप इसे पतला बनाना पसंद करते हैं या फिर थिक बनाना पसंद करते हैं, आपको जिस तरह से पसंद हो आप अपने अनुसार इसमें पानी डालिए। मैं यहाँ एक से डेढ़ गिलास के करीब पानी डाल रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा सा थिक चाहिए ताकि रोटी में अच्छे से जाएगा ये। और पतला भी बनाइए, थिक भी बनाइएगा, वो भी चावल के साथ जाएगा, ऐसी कोई बात नहीं है। तो वही पानी आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने पानी डाल दिया है अच्छे से और इसे फिर मैंने मिला दिया था। उसके बाद यहाँ मैं लीड लगा के तीन विसिल आने तक इसे गैस पर मीडियम फ्लेम में रख, रख मतलब छोड़ दूँगी। तो उसके बाद देखिए केले को जब भी छीलिए आप तो उसे पानी में रखते जाइए क्योंकि इसका कलर बिल्कुल ही चेंज हो जाएगा, मतलब ब्लैकिश सा हो जाएगा, तो वो अच्छा भी नहीं लगता है। इसलिए मैंने छील के kela को डायरेक्ट पानी में डाल दिया था। और इसे लंबे लंबे टुकड़ों में पतले, देखिए जिस तरह से मैं कट कर रही हूँ उसी तरह से आपको सारे केलों को कट कर लेने हैं। वेले का काम मेरा हो गया है ख़त्म। अब मैं आ गई हूँ दूसरी साइड। यहाँ पे एक बाउल ले लिया है मैंने, उसमें डाला है जिंजर गार्लिक का पेस्ट एक टेबल स्पून भर के। उसके बाद मैं यहाँ डालूँगी रेड चिली पाउडर, ये भी आप अपने अनुसार डालिए। उसके बाद धनिया पाउडर, धनिया पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा, दो से तीन स्पून भर के। उसके बाद थोड़ी सी ज़ीरा पाउडर, थोड़ा सा हल्दी और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे स्पून से ही। उसके बाद यहाँ पे मिलाने के बाद पहले अच्छे से मिला लीजिए इसमें, तब पानी का यूज़ करिए, नहीं तो फिर वो रनी रनी सा हो जाएगा, तो केले पे अच्छे से लगेंगे नहीं, मतलब कोट नहीं होंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से मिला लिया है इसे। आप देख सकते हैं मैं किस तरह से मिला रही हूँ। तो इसी तरह से बिल्कुल आपका परफेक्ट मसाला तरने के लिए तैयार हो जाएगा। अगर आप कभी बैंगन भी बना रही हैं, bharva बैंगन, तो इस तरह से मसाले आप रेडी करके उसमें स्टफ़ कर सकती हैं, ये काफ़ी टेस्टी लगता है। और यहाँ पे देखिए मेरी ये लास्ट सीटी थी, यहाँ पे मेरा दाल भी हो चुका है। और दूसरी तरफ मैंने गैस को ऑन कर लिया है और यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई को चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए, क्योंकि यहाँ पे करने वाली हूँ केले को फ्राई।
मसाले के साथ। तो यहाँ पे देखते जाइए आप लोग पूरे प्रोसेस को, ये काफ़ी अच्छा लगेगा आप लोग को, ज़रूर पसंद आएगी मेरी recipe. और तो चलिए यहाँ पहले केले में किस तरह से मसाले को लगाने हैं, इस तरह से ऊपर और नीचे दोनों तरफ आपको मसाले अच्छे से कोट कर लेने हैं। तो यहाँ पे देखिए मेरे सारे केले में मैंने मसाले को लगा लिया है। अब यहाँ पे मेरा तेल भी गर्म हो गया है, तो इसमें सबसे पहले मैं डालूँगी राई। आपके पास ब्लैक वाला हो तो वही डालिए, मेरे पास येलो वाला था तो इसलिए मैं येलो ही यूज़ कर रही हूँ। जब ये चटक जाए, इससे क्या होता है, आपके जो भी आप फ्राई चीज़ें बनाती हैं स्टफिंग वाला, उससे टेस्ट इसका काफ़ी अच्छा बढ़ जाता है। इसी तरह से सारे केलों को मैंने इसमें डाल दिए डाल देंगे। उसके बाद इसे ढक देंगे, ढक के फिर इसे स्टेप बाय स्टेप ही मैं दिखाती चली जाऊंगी। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं मेरा सारा kela यहाँ पे आ गया है और इसे मीडियम फ्लेम पे आपको पकाना है और इसे ढक देंगे। और यहाँ पे देखिए मैंने मीडियम साइज़ के दो टमाटर ले लिए हैं, उसे राउंड राउंड शेप में कट कर लूँगी। मैं बार बार कहती हूँ आपको, जैसे शेप में पसंद है उस शेप में आप कट करिएगा, मैं ऐसे ही करती हूँ इसलिए बार बार बोला जाता है। तो यहाँ पे काट के उसी मसाले में मैं इसे भी कोट कर दूँगी ताकि ये भी हो जाएगा, क्योंकि मेरा थोड़ा सा मसाला जो है वो बच गया था केले वाला, तो सोचा कि क्यों इसे मैं वेस्ट जाने दूँगी, तो इससे मैं टमाटर अच्छे से मैं इसमें कोट कर लिया। और यहाँ पे देखिए दूसरी तरफ मैं लेके आ गई हूँ आप लोगों को केले के पास। तो अब kela को थोड़ा सा दो मिनट हो गया था, तो अब इसे पलटने की बारी थी, तो थोड़ा पलट देंगे। और यहाँ पे एक चीज़ और आप नोटिस करिए कि जो मैंने तेल डाला था वो एकदम सा भी नहीं है, एकदम सूख चुका है। तो इसे पलटने के बाद थोड़ा थोड़ा मैं यहाँ पे तेल भी डालती चली जाऊँगी ताकि वो कड़ा नहीं बने, एकदम स्पंजी सॉफ्ट सा बने, बन के तैयार हो। तो यहाँ थोड़ा सा देखिए मैंने तेल डाल दिया है, फिर इसे ढक दूँगी, फिर इसे दो मिनट के बाद खोलूँगी। तब तक मैं आपको दिखा देती हूँ कि मेरा दाल देखिए इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है। तो यहाँ पे देखिए मेरी दाल थोड़ी सी, मैंने कहा था ना कि मैं थोड़ा सा थिक बनाने जा रही हूँ ताकि ये इतना का अच्छा रहता है, आप चावल के साथ खाइए या रोटी के साथ खाइए, लेकिन फिर भी आपको लग रहा है कि थोड़ा सा और इसमें पानी देना चाहिए तो आप गर्म पानी, एकदम खौलता हुआ पानी इसमें जितना आपको देना है उतना आप यहाँ पे डाल सकती हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा इसके टेस्ट वेस्ट पे। और यहाँ पे देख लीजिए मेरा लजीज केले का bharva एकदम बनकर परफेक्ट सा तैयार हुआ है। और इसे मैं पहले निकाल लेती हूँ और इसी तेल में मैं थोड़ा सा और तेल ऐड कर दूँगी यहाँ पे, और जो टमाटर को मैंने स्टफ़ करके रखा है उसे मैं यहाँ पे डाल दूँगी ताकि ये सारे मसाले जो हैं उसमें भी लग जाएंगे। और थोड़ा सा जले जले से रहते हैं ना, वो काफ़ी अच्छे लगते हैं। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, फिर मुझे बताइएगा। तो बने रहिए वीडियो में।
तो यहाँ पे देख सकते हैं फिर वही हाल इसका भी हुआ है कि जो भी तेल मैंने डाला था वो सारा सूख चुका है। अब इसे पलटने के बाद थोड़ा यहाँ पे तेल का मैं यूज़ कर लूँगी उसके। तो यहाँ पे देख सकते हैं लगभग मेरा टमाटर भी हो ही चुका है। अब इसे है निकालने की बारी, तो इसे एक एक करके मैं यहाँ पे निकाल लूँगी, क्योंकि देखिए ये अच्छे से गल भी गया है। तो इसी स्टेज पे आपको निकाल भी लेना है। तो चलिए, अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, ताकि मेरी पहली नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye.